नमस्कार मित्रो मैं पंडित की शुक्ल जैमा काल आयरुएत यह मेरा मुवाइल नंबर आपको दिखी रहा होगा 91658238 00 यह मेरा मुवाइल नंबर है देखो मित्रो बहुत सारे ओशदियों के लेने वाले हमारे या सब्सक्राइबर या बहुत सारे बिचारे ऐसे पेशेंट है, मरीज है, पता नहीं क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, यह मैं नहीं जानता परन्तु एक बात निश्चित हो गई है कि लोगों के आज के समय में छोटे छोटे दस साल तक के बच्चों की किड्डी खराब और लीवर खराब, खाना नहीं खिला रहा है, खाना नहीं पच्रा है, पिशाब नहीं आ रही है और किड्डी की खराबी बहुत ज़्यादा मात्रा में भारत परसमें बढ़ रही है सुगर के कारण, मदुमे रोग के कारण किड्डी और लीवर दोनों खराब होते हैं और जब आप एलोपेथिक दवाईयां खाते हैं, तो वैसे ही आपका रक्त तो सुद्ध नहीं होता तो सब दवाईयां लीवर में जाके जमा होती है, आधिकांस तब मैंने ये देखा है, कि मदुमे रोगी को फैटी लीवर हो जाता है असल में जो सुगर एलोपेथ से कम होती है, वो जाती कहां है, ये हमने कभी नहीं पूछा वो जाके रक्त से निकलके लीवर में जमा हो जाती है, लीवर आपका मालगोदा में जो भी दूसी चीज आप खाओगे, किसी कारण वस आपके पेट में चलीगे वो लीवर में चली जाती है, लीवर प्रोटेक्शन करता है, बचाओ करता है कि वो और कहां न जाए, लीवर में जम जाती, तो आपका पूरा लीवर और किड्नी, ये दो चीज आपके पूरे सर करके मल मूत्र के माद्यम से बाहर निकाल देती है, मूत्र के माद्यम से और लीवर मल के माद्यम से निकाल देता है, आज कल लीवर और किड्नी, दोनों लोगों की खराब हो रही है मित्रों, तो हम इसको रक्सोदक के नाम से बनाते हैं ये, इसमें करीब 21 सो सदियों को डा यह चूण है मित्रों कि अगर आपको दो महा 3 महा या चार महा हो भी गए डायोचेक से कराते हुए अपने देखा होगा कि एक महा में पहले दो बार डायोसेस होती फिर 3 बार होती फिर 4 वार होती फिर बढ़ती चली जाती है और उसका कोई परिणाम तर्बान तो निकलता नहीं आपका राते रहा हुआ धाय DON pione डू हादमी लगेंगे पहसा लगेगा और मशीन में क्या-क्या सुधिया है ये तो पता नहीं रहता हम फिर धिरे तापका जीवन म्रत्ु मृत्टू हो जाता है ना अदमी जिंदर रहता ना मर जाता है ऐसा मेरे बहुत सारे पेसेंटों का कहना था हमने इस दवा को इस चूंड को बहुत सारे मरीजों को दिया जिनकी क्रेटनाइन बहुत जादा बढ़ा हुआ था उनला को दो से तीन माह में अपने लेविल पे आ गया पेसाप की मात्रा सरीर में बढ़ गई और उनक इतना बढ़िया चीज है इसमें हमारे आयरवेद में है आयरवेद तो सबका है पूरे भारतवर्स का है परन्तु दिव और सदियों का सम्मिस्रण उनको लाना नक्षत्र के हिसाब से लाना समय पर सुखाना और हाथ से कूट पीसके बनाना यह पूरा पौडर हमारा अच्छा नक्षत्रों तब बनाते हैं तो आपका अगर लीवर में फैटी लीवर है कि पीलिया हो गया है ऐसा कोई बुखार जो खतम नहीं हो रहा है आखें पीली है भूक नहीं लगती है भूक कम हो गई है यह हमारा चून जो है आपको एक महा में भूक बढ़ा देगा आ किसी भी प्रकार के लीवर में गंदगी है फैटी लीवर तो ज्यादा बढ़ा हुआ है तो दो से तीन माह और अगर शीमित मात्रा में है मरीज की उम्र कम है तो एक महा में फायदा हो जाता है देखा मित्रों कई लोग पूछते हैं कि कब तक फायदा हो जाएगा कितने कम है तो दवा जल्दी खून को कून में पहुंसती है और जल्दी ठीक होता है आईउ अगर ज़्यादा बढ़ गई है तो समय लगता है क्योंकि रक्त धीरे चलता है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है सरीर में रक्त का संचालन कम होता चला जाता है उसी इसाफ से यह दवा से ठीक होता है मैंने तो दो तिन तिन मैने से जो डायलिसिस करा रहे थे उनका क्रेटनाइन लेविल बिल्कुल वापस आ गया पेशाब की मात्रा बढ़ गई और उनका डायलिसिस छूड़ गया किडिनी और लीवर यह दो एक ऐसी चीज़ है किडिनी भी अगर 25% की मात्रा बची हुई है तो इस चूंड से फिर से काम करना शुरू कर देती है यह इंसुलीन भी बनाता है आपका पैंक्रियास भी अगर खराब इस्तिती में हो गया तो फिर से उसको चालू कर देगा लीवर अगर आपका खराब इस्तिती में है सराप पीने से अन्न किसी बीमारी से लीवर सिरॉइसिस हो गई है तो लीवर भी धीरे धीरे आपका तीन से चार महां में बिलकुल अपनी पूर्ण इस्तिती में आ जाता है बसरते हैं फिर से सराप पीना ना शुरू करें और नानवेज ना खाएं सुद्ध साकारी भोजन खाते रहेंगे तो निश्चित रूप से बिलकुल विस्वास के साथ मैं किसकता हूं कि आपकी किडिनी भी ठीक हो सकती है पेशाब की मात्रा बढ़ जाएगी यूरेनरी सिस् घाव को भरेगा रक्त को असोधन करेगा पेशाब की मात्रा को बढ़ाएगा और आपकी किडिनी में किसी प्रकार की जो सूजन आ गई है उसको निकाल के बाहर कर देगा इसी प्रकार से लीवर में कोई सूजन है लीवर बढ़ा हुआ है भूख नहीं लगती है पेट में दर्द रहता है उसको भी यह जड़ मूल से नस्ट कर देता है इसी प्रकार से किड्नी में किसी प्रकार की पत्री है और गाल ब्रेडर की पत्री गलाने में मिस्तो ताइम लगता है चार पांच-छे माह लग जाते हैं कम से कम चार माह तो लगते ही लगते हैं क्योंकि गाल ब् निकल जाती है आईरवेद में इतनी सामर्थ है कि चाहे गाल बेडर की हो और किड्नी की पत्री तो बहुत जल्दी अगर छोटी है तो बहुत जल्दी निकल जाती पता भी नी शलता और फिर दुवारा बनती भी नहीं इस प्रकार से यह जो हमारा दिविचून बनाया हमने य सीवर पर काम करेगा पत्री पर काम करेगा और किड्नी पर किसी भी प्रकार का जो किड्नी में रोग हो गया मैं तो कहता हूं आज के समय में आप जो यूरिया की सबजी खाते हैं नाना प्रकार के सुद्धियां हम खाते हैं पानी गलत पी रहे हैं उसकी वज़े से जो आप आप के एड़ों ऊवरहें पहले रोग एसे नहीं आता आले पेड़ भीज्य लगता है प्र पीड़ बन जाता जाब आपको समझ में आता फिर और दे ट्रांस प्लांट कर आओंक ही द्रांस वह सब कि जार निण तोर पर हो चुखा है अगर आयरवेद में सब जड़ी जीवित होती हैं और ये जीवित पर ही काम करती है के हमिकल मृत होता है वह टेम्प्रेशनी के बाद से फिर से आपकी होई समस्या है शुरू हो जाती है मगर आयरवेद क्योंकि दिव जड़ी बूटी जिंदा जो रहती है उससे बनती है और जिंदा व्यक्ति पर चलती है और यह नेचुरल है इसमें कोई केमिकल नहीं होता तो यह धीरे-धीरे काम जरूर यह धीरे कर करता है तो जो लोगों को मैं तो कहता हूं कि जो जिनकी उमर 30-40 साल के उपर है उनको भी एक पैकेट चूंड कम से कम साल भर में एक बार खा लेना चाहिए ताकि आपका रक्त सोदक है रक्त का कोलिस्ट्राल खतम कर देगा किड्नी में कोई इंफेक्शने खतम कर देगा ल प्रिशाप की मात्रा बढ़ जाएगी लीवर में भूक नहीं लग रही आप लीवर की जांच करा लीजिए चूंड को लीजिए एक माह के बाद आप उसकी फिर से जांच कराके देख लीजिए आपके खून में फैट है कोलिस्ट्राल की मात्रा बढ़ी हुई है हिर्दय मे अब ही मैंने था तो कोलिस्ट्राल बढ़ेगा महनत कम होगी तो कोलिस्ट्राल बढ़ेगा आज कल मेहनत कोई करता नि बच्चे भी मॉबाइल लेकर एक जगह बैठे रहते हैं 11 बारव बज़े राद के सुते हैं सुभेरे 11 बारा बज़े उटते हैं मल सरीर में पढ़ा र करके घूंस पूर ta करते घूंस लेका ऑज्यद यहीं काम आक्ट रुप में है चालों का विल घूंस में करना स्कायों को शरीर वह रहाना करे है भूँस सी बात है मित्रों को इसकूइ पूसारा क्रों तो घुमाना पड़ेगा यह तербiciáfic जा भब खून गूमेगा जगे जगे जहां कुछ भी कहीं कोई घाव बन रहा है कहीं कोई गंदगी पड़ी उसको इखटा करके मलमूतर से निकाल लेगा और अगर हम आलस के जैसे पड़े रहेंगे तो फिर वहीं गंदगी पड़ेगी सड़ेगी और फिर नाना प्रकार के उपद्र और जो खून दीरे दीरे घाड़ा होता चला जाएगा तो फिर अटेक आएगा तो यह जो चूंड है यह आपके किड़नी पे भी काम करेगा लीवर पे भी काम करेगा एक प्रकार से परोग शुरूप से आपकर हिदय घात से भी आपको बचाएगा इतनी दिवचीज और मैंने आपको बताई दिया शुरू में 9165-8238-00 आप इसको खाईए देखिए मित्रो आपका जीवन सुदर जाएगा आपका रक्त बढ़िया हो जाएगा रक्त पतला हो जाएगा तो आपके शरीर में खून की मात्रा बढ़ेगी दिमाग अच्छा होगा या दास बढ सब्सक्राइबर हैं मेरे सबको आगरह करता हूं कि इसको और सबको भीजिए ताकि लोगों को जो किसी कारणवस जो भी टीका लगा जो भी लगा जो बोलते हैं कि अब खून में ठक्का बनने लग गया है और ऐसा लग गया है जो नियूज में जो बाते आ रही है इसका प् पद्धती से बनाया हुआ है इसमें दिव सब 2100 सदियां डली हुई है आप इसका प्रियोग करिए देखिए नहीं है कोई रोग हो भगवान करें बहुत अच्छा और अगर इसका प्रियोग करेंगे तो इस प्रकार की समस्याएं नहीं हो यहली मेरा आज कहना था मित्रों बागी सब परमात्मा की इक्षा नमस्कार मित्रों मैं पंडित अकिल शुक्र जय माकाल आयरुवेद